हाय एवरीवन, सो आज की इस वीडियो में हम फुटर्स के ऊपर वर्क करेंगे। सो, आप यहाँ पे देख रहे हो फुटर्स में यहाँ पे हमें जो कॉलम्स है वो कॉलम्स का हमें पहले एनालिसिस करना चाहिए। पहले हम ख्याल रखना चाहिए कि हमें कौन से कॉलम्स लेना है फुटर्स के लिए और हमें कैसे डेवलपमेंट्स करना है फुटर्स, वो भी ग्लोबली। ओके, सो यहाँ पे मैं जा रहा हूँ अभी बैकएंड्स में। बैकएंड्स में जाके यहाँ पे मेरे को जाना है थीम बिल्डर्स में। जैसे हमें हेडर्स ग्लोबली यहाँ पे किया था, सेम चीज़ मेरे को यहाँ पे फुटर्स को भी ग्लोबली करना है, क्रिएट करना है यहाँ पे। सो फर्स्ट जाना है divi में। divi में जाके आपको जाना है थीम बिल्डर्स में और यहाँ पे आपको क्लिक करना है ऐड ग्लोबल फुटर्स। उसके बाद आपको क्लिक करना है बिल्ड ग्लोबल फुटर्स। यहाँ पे आप जैसे क्लिक करोगे वैसे आपको यहाँ पे कंपोनेंट्स क्रिएट कर सकते हो आप। सो, यहाँ पे पहले हम चेक कर लेते हैं फुटर्स में। तो इसका पहले मैं लोगो गेट कर लेता हूँ, तब जाके ये हमारा जो पूरा लोडिंग हो जाएगा। सो, यहाँ पे मैं figma को थोड़ा जूम आउट करूँगा और यहाँ पे आप देख रहे हो फूड करके है लोगोस, इसको मैं पहले एक्सपोर्ट कर लेता हूँ। एक्सपोर्ट करना है हमें टू पिक्सल्स पीएनजी। ओके, यहाँ यहाँ पे मैंने उसको एक्सपोर्ट कर लिया। उसके बाद यहाँ पे आप देख रहे हो कि यहाँ पे टोटल थ्री कॉलम्स है। ओके, फूड से और वन कॉलम से, उसके बाद कॉन्टेक्ट से और उसके बाद फॉर्म से। ओके, तो यहाँ पे हम थ्री कंपोनेंट्स लेंगे। क्लिक करना है प्लस आइकॉन के ऊपर और यहाँ पे आपको थ्री जो है कॉलम्स उसको सिलेक्ट करना है। फर्स्ट कॉलम में आएगा, यहाँ पे फटाफट हम ऐड करेंगे इमेज। इमेज के पास हमें जो लोगोस हमें ऐड किया था, जो डाउनलोड्स मैंने अभी जो लोगो किया था वो डाउनलोड्स लोगो मैं यहाँ पे ऐड कर दे रहा हूँ और उसके साथ में बैकग्राउंड्स जो है वो भी मैं यहाँ पे सेट्स कर दे रहा हूँ, यानी कि आपको ज़्यादा आइडिया आएगा कि बैकग्राउंड्स इमेज भी हम यहाँ पे सेट कर सकते हैं। सो, मैं यहाँ पे पहले बैकग्राउंड्स जो कलर्स है वो मैं सेट करूँगा और उसके बाद आपको जो बैकग्राउंड्स इमेज सेट करना है तो वो भी आप सेट कर सकते हो। यहाँ से मैं कलर्स कॉपी करना है और यहाँ पे मेरे को उसको पेस्ट करना है। ओके, ये हो गया हमारा फुटर्स का सेटअप्स। और यहाँ पे मेरे को जो लोगो साइज है वो लोगो साइज मैं यहाँ पे कम कर दे रहा हूँ, स्मॉल साइज कर रहा हूँ क्योंकि यहाँ पे ज़्यादा लोगो साइज बड़ा हो गया है। Twenty pixels, okay, twenty five percentage में यहाँ पे ऐड कर दिया है। उसके बाद यहाँ पे कॉन्टेक्ट्स, सो यहाँ पे मैं एक हेडिंग ले रहा हूँ। यहाँ पे मेरे को एक हेडिंग्स लेनी है। हेडिंग्स के अंदर मेरे को टेक्स्ट ऐड करना है कॉन्टेक्ट्स।
कॉन्टेक्ट करके मेरे को हेडिंग ऐड करना है। ओके, यहाँ पे फॉन्ट दिख, दिख नहीं रहा है, कोई बात नहीं, हम यहाँ पे स्टाइल्स गाइड ऐड कर देंगे। यहाँ पे पहले फॉन्ट जो है हमारा text colours, font heading text Rufina रहेगा, उसके बाद बोल्ड रहेगा और हमारी फॉन्ट साइज है वाइट कलर्स, फॉन्ट साइज है thirteen pixels. Okay, thirteen pixel fine से, नो डाउट्स। एंड उसके नीचे जो है यहाँ पे कॉन्टेक्ट नंबर है और ईमेल एड्रेस है और उसके बाद एड्रेस है, तो यहाँ पे हम दोनों चीज़ यहाँ पे ऐड करेंगे। सो, उसके लिए क्या करना है, नॉर्मल्स में यहाँ पे टेक्स्ट एडिटर ही ले लेता हूँ, क्योंकि टेक्स्ट एडिटर्स में हमें कोई आइकॉन्स नहीं है, कोई नहीं है, इसकी वजह से मैं यहाँ पे टेक्स्ट ले लेता हूँ यहाँ पे सिंपल्स, और टेक्स्ट के यहाँ पे मैं ऐड करूँगा फर्स्ट है मोबाइल्स नंबर। ओके, सीधा यहाँ से कॉपी करना है मोबाइल्स नंबर और आपको यहाँ पे पेस्ट करना है। पेस्ट करने के बाद आपको यहाँ पे फॉर्मेटिंग्स करना है, नहीं कि आपको डायरेक्टली यहाँ पे कॉपी कट करके पेस्ट रखना है। यहाँ पे मैं उसको ऐड करूँगा मोबाइल्स नंबर के लिए टेल्स रखना है। उसके बाद ये जो है मेरा मोबाइल्स नंबर, सारा मोबाइल्स नंबर यहाँ से मेरे को टेल्स के आगे रखना है, यानी कि ये चीज़ हो गया हमारा डायनामिकली हो गया। ओके, उसके बाद यहाँ पे बी आर टैग ऐड करना है और नेक्स्ट यहाँ पे ईमेल भी है, तो ईमेल्स के लिए भी यहाँ पे मेरे को एंकर टैग ऐड करना है। उसके बाद एंकर टैग्स आगे एच आर ई एफ, उसके बाद यहाँ पे मेल्स है, तो मेल्स के लिए फंक्शन आएगा मेल टू करके फंक्शन आएगा कॉलम्स, एंड ये वाला जो टैग्स है सेम टैग्स हमें यहाँ पे ऐड करना है। ओके, ये अभी हमारा इनलाइन हो गया दोनों एक साथ। अभी हमें उसको क्या करना है, सी एस एस ऐड कर देने का है और फॉन्ट स्टाइल ऐड करने का है। यहाँ पे मैं उसको वाइट्स कलर दे दे रहा हूँ, फॉन्ट स्टाइल से रूहीना रुफीना, एंड यहाँ पे उसको हमें वाइट्स कलर्स नहीं ऐड हो रहा है, सो कोई बात नहीं। यहाँ पे मैं फॉन्ट साइज फिफ्टीन पिक्सल्स कर दे रहा हूँ सेट्स। ओके, अपडेट करूँगा। अपडेट करने के बाद हमारा जो ग्लोबल फुटर्स है वो हमारा प्रॉपरली पेज के नीचे हमारा सेट हुआ है कि नहीं हुआ है वो मैं चेक कर लेता हूँ। यहाँ पे रेस्टोरेंट फूड्स, ओके, यहाँ पे हमारा जो फुटर्स है यहाँ पे प्रॉपरली सेट नहीं हुआ है। जैसे हेडर्स हमें सेट करना था सेम चीज़ हमें यहाँ पे फुटर्स भी कॉल करना था, तो यहाँ से मैं उसको इनकॉग्निटो में चेक कर लेता हूँ अभी वापस। ओके, यहाँ पे नहीं हो रहा है, यहाँ पे आर्काइव्स करके आ रहा है कैटेगरीज वो सारा।
एक बार हम बैकएंड्स में जाते हैं, बैकएंड्स में एक बार चेक कर लेते हैं थीम बिल्डर्स के अंदर भी हमारा जनरेट हुआ है कि नहीं मॉड्यूल्स, वो भी हमें चेक करना है। यहाँ पे यहाँ पे डिवीज में जाना है, divi में जाके यहाँ पे बिल्डर्स के ऊपर क्लिक करना है। बिल्डर्स के ऊपर यहाँ पे मेरे को रिस्टोर्स करना है, सेव करना है एक बार, और वापस एक बार चेक करेंगे। ओके, तो आप ये जो सेटिंग्स है वो कभी आप गलती मत करना। आपने development यहाँ पे कर रहे हो लेकिन यहाँ पे भी आपको divi builders में जाके यहाँ पे सेव करना होगा, तब जाके आपका जो है लेआउट वो यहाँ पे सेम दिखेगा। नहीं तो आप यहाँ से सेव कर दोगे, डिलीट कर दोगे, सेव कर दोगे और यहाँ पे चेक करोगे तो भी यहाँ पे नहीं दिखेगा। तो आपको क्या करना होगा, आप development कर रहे हो पहले पूरा कंप्लीट कर लेने का फुटर जितना आपका developments करना हो उतना, उसके बाद आपको जाना है divi बिल्डर्स के अंदर। divi बिल्डर्स के अंदर यहाँ पे आपको ऑल चेंजेस सेव करना है, तब जाके आप यहाँ पे जो आउटपुट से यहाँ पे फाइनल आउटपुट आएगा। चलो अभी इसमें क्या करना है, हमें कॉन्टेक्स्ट तो हमें ऐड कर दिया और यहाँ पे जो है लिंक भी कर दिया। उसके बाद नेक्स्ट है सेम चीज़ है यहाँ पे। सो यहाँ पे मैं जो टैक्स है ये दोनों टैक्स में यहाँ से कॉपी कर ले रहा हूँ। कॉपी करने के बाद यहाँ पे डुप्लीकेट करूँगा, सेम क्लिक करना है मेरे को डुप्लीकेट्स, और उसके नीचे मेरे को ये पेस्ट कर देने का है। और ये एक ही एड्रेस है, इसी को मैं एड्रेस को मैं कोई लिंक नहीं कर रहा हूँ अभी तक, जस्ट मैं उसको सिंपल कर रहा हूँ। और यहाँ पे मैंने टेक्स्ट को चेंज किया लेकिन यहाँ पे कलर्स चेंज नहीं हुआ है। सो नॉर्मली मैं यहाँ पे विजुअल्स में ऐड कर दे रहा हूँ। विजुअल्स में यहाँ से कलर जो चेंज होता है तो यहाँ से हम कलर्स को वाइट्स कर सकते हैं। यहाँ से मैं कलर्स को वाइट्स कर दिया। ओके, ये मेरा वर्क हो गया। अभी यहाँ पे वापस चेक करते हैं। ओके नाइस, हमारा जैसा जो फुटर था figma के अंदर सेम फुटर्स यहाँ पे अप्लाई हो गए। अभी यहाँ पे है नेक्स्ट सब्सक्राइब करके हमारा फॉर्म से। चलो तो अभी फॉर्म्स का भी चेक कर लेते हैं हम। यहाँ से कॉपी कर लेते हैं, यहाँ से ये वाला जो मॉड्यूल से ये कॉपी कर लेते हैं और ये यहाँ से ड्रैग एंड ड्रॉप करके यहाँ पे ऐड कर देते। और इसका नेम हमें चेंज करना है नेवर मिस रेसिपीज। यहाँ से मैं सीधा कॉपी करूँगा और यहाँ पे मैं उसको पेस्ट करूँगा ओपन्स करके, नेवर मिस रेसिपी। ओके, इसको भी सेव करना है। जैसे आप मॉडल क्रिएट करते जाते हो वैसे आपको सेव करते रहने का है। ओके, जो आप सेव करना भूल गए और आप ऐड करते रहोगे तो उसमें क्या होगा कि आपका जो फॉर्म से आपका फॉर्म्स design मिसिंग हो जाएगा, इसकी वजह से आपको सेट करना रहता है। चलो यहाँ पे जो सेटिंग्स हो गया हमारा कॉन्टेक्ट, उसके बाद रिकैप्चा है, रिकैप्चा हमें यहाँ पे नहीं दिखाना है। Designs फील्ड्स चेक कर लेते एक बार। कंटेंट्स के बाद ईमेल से, टैक्स से, उसके बाद ईमेल से, रिडायरेक्ट है, स्पाम प्रोटेक्शंस, बेसिक रिकैप्चा बताना नहीं है हमें यहाँ पे। ओके, इसको सेव कर लेते हैं और इसका जो लेआउट है वो लेआउट हम इसके जैसे ऐड करेंगे। यहाँ पे बैकग्राउंड वाइट, ओके, और जो यहाँ पे आप देख रहे हो बैकग्राउंड टेक्स्ट फील्ड्स वो पूरा यहाँ पे वाइट है, लेकिन हमें यहाँ पे ट्रांसपेरेंसी करना है। सो, यहाँ पे फील्ड्स में जाना है, फील्ड्स बैकग्राउंड्स कलर्स, यही सेम कलर्स मेरे को यहाँ पे फील्ड्स बैकग्राउंड्स में ऐड करना है। यहाँ पे एडिट करूँगा। ओके, ये हो गया text colours, sorry backgrounds colour. उसके बाद ये टेक्स्ट कलर हो गया। उसके बाद यहाँ पे बॉर्डर्स कलर्स भी होगा। सो बॉर्डर्स कलर्स भी हमें यहाँ पे देनी होगी। ये बॉर्डर्स कलर्स है, बॉर्डर्स कलर्स यहाँ पे वन ऐड कर दे रहा हूँ मैं। ओके, और इसका colour white, one pixels, one pixel ये हो गया। उसके बाद सबमिट बटन से, और यहाँ पे इनपुट फील्ड से वो इनपुट फील्ड्स को हमें फुल विथ करना होगा। पहले तो चेक कर लेते हैं, अगर कोई यहाँ पे कोई सेटिंग्स होगा तो उसके हिसाब से हम ऐड करेंगे। यहाँ पे ईमेल एड्रेस है, नाइस ईमेल एड्रेस हमारा यहाँ पे सेट हो गया है। उसके बाद बटन से बटन्स का भी कलर्स मैं यहाँ पे सेट कर दे रहा हूँ। थीम जो कलर्स है हमारी बहुत बढ़िया थीम है और कलर्स कॉम्बिनेशंस भी आप देखने जाओगे तो बहुत लुक एंड फाइनल से। सो, आपको ये जो थीम चाहिए तो आप figma ऊपर से मैं आपको लिंक ऐड कर दूंगा, आप वहाँ से ऐड ले सकते हो, कोई दिक्कत नहीं है आपको, और development कर सकते हो आप। ओके, तो यहाँ पे हो गया, अभी बटन्स के लिए भी हो गया, लेकिन यहाँ पे आइकॉन आ रहा है बटन्स आइकॉन डिफ़ॉल्ट, तो यहाँ पे बटन आइकॉन्स हमें ज़रूरत तो नहीं है, लेकिन यहाँ पे कोई ऑप्शंस होगा नन करने के लिए तो वो भी हमें ऐसे ऐड कर सकते हैं। शो बटन्स आइकॉन्स, ओके, यहाँ पे बटन आइकॉन हमें शो करने का नहीं है, सिंपल सी ऐड करने का है। सेव कर लेते हैं एक बार, और एक बार यहाँ पे सेव करेंगे। सेव करने के बाद वापस यहाँ पे रेस्टोरेंट फूड्स में जाके चेक करते हैं। ओके नाइस, यहाँ पे हमारा आ गया लोगोस, उसके बाद कॉन्टेक्ट्स, उसके बाद यहाँ पे हमारा रेसिपी, सब्सक्राइबर्स सेक्शंस एंड उसके नीचे और एक सेक्शन है, लेकिन बॉर्डर डैश लाइन से यहाँ पे वो सेक्शंस भी हम यहाँ पे क्रिएट करेंगे। सो यहाँ पे हमें और एक फुल विथ लेने की ज़रूरत है। यहाँ पे रेगुलर्स, रेगुलर्स के अंदर यहाँ पे फुल विथ ले लेते हैं हम पहले। फुल विथ में हमें टैक्स ही ऐड करेंगे पहले, टैक्स ओके, टैक्स ऐड करेंगे, लेकिन यहाँ पे टू कॉलम्स है, यहाँ पे हमें एक ही कॉलम्स लिया था, सॉरी मिसिंग हो गया है यहाँ पे। सो यहाँ पे मैं सेटिंग्स में जाता हूँ, कॉलम स्ट्रक्चर को यहाँ पे टू कॉलम्स करूँगा, टू कॉलम स्ट्रक्चर किया। उसके बाद इसका जो बैकग्राउंड कलर है वो भी मैं यहाँ पे सेट कर दे रहा हूँ। बैकग्राउंड कलर्स मेन सेक्शंस में जाना है और यहाँ पे बैकग्राउंड कलर चेंज करना है आपको। ये हो गया बैकग्राउंड कलर, थोड़ा बहुत डिफरेंट हो गया है, बटन्स का कलर अप्लाई हो गया है, कोई बात नहीं, होता रहता है वो थोड़ा बहुत। चलो ये हो गया हमारा सेटिंग्स इसका। अभी इसका जो पैडिंग और मार्जिन है वो पहले कम कर देते हैं, क्योंकि हमारा जो फुटर्स है वो ज़्यादा लॉन्ग दिख रहा है, स्पेसिंग ज़्यादा दिख रहा है, तो इसकी वजह से मैं उसको पहले कम कर दे रहा हूँ स्पेसिंग्स वगैरह, पैडिंग्स। ओके, सो यहाँ पे मैंने उसका जो पैडिंग्स है वो कम कर दिया है। और यहाँ पे जो बॉर्डर्स है वो बॉर्डर्स हमें डैश बॉर्डर्स ऐड करना है। बॉर्डर्स में जा रहा हूँ मैं, बॉर्डर्स मेरे लेना है टॉप्स बॉर्डर्स, उसके बाद border styles, border white one pixels, लेकिन जो बॉर्डर है बॉर्डर स्टाइल्स हमारी डैश है। ओके, ये वो टाइप्स की, ये हो गया हमारा बॉर्डर स्टाइल्स। उसके बाद ये वाला जो कंटेंट्स है, ये कंटेंट्स मैं यहाँ से कॉपी करूँगा और यहाँ पे जाके मेरे को उसको पेस्ट करना होगा। यहाँ पे पेस्ट करना है, लेकिन अभी जो करंट ईयर चल रहा है 2014 के हिसाब से हम टैक्स ऐड करेंगे। यहाँ पे भी फ़ॉन्ट स्टाइल्स हमें ऐड करना है, रुफिनास करके, white colours and font weight regulars रहेगा, कोई बात नहीं। यहाँ पे 16 पिक्सल्स, ओके, सेव करना है। नेक्स्ट है यहाँ पे सोशल आइकॉन्स, तो यहाँ पे मॉड्यूल्स अवेलेबल है ही divi में। divi में लॉट्स ऑफ मॉड्यूल है। फेसबुक है, उसके बाद फेसबुक है, उसके बाद ट्विटर से यहाँ पे ऐड करेंगे इंस्टाग्राम्स, सोशल्स नेटवर्क। चलो वन बाय वन हम ऐड करेंगे यहाँ पे फेसबुक, उसके बाद इंस्टाग्राम्स, इंस्टाग्राम तो यहाँ पे ओके, ये हो गया Instagrams, Instagram, Twitters, YouTube. Okay, यहाँ पे और कॉपी करना है, यहाँ से ट्विटर फाइंड्स करना है हमें, ट्विटर्स, यहाँ पे ट्विटर्स थोड़ा फाइंड करना डिफिकल्ट हो जाता है, कोई बात नहीं, ये ट्विटर्स हो गया।
नेक्स्ट है अभी इसको सेव करते जाते और एक है यूट्यूब बचा है सिर्फ, यूट्यूब को मैं यहाँ पे ऐड कर दूंगा। यूट्यूब का वीडियो बना है तो यूट्यूब तो होना ही चाहिए यहाँ पे हंड्रेड परसेंट। ये हो गया यूट्यूब। बैकग्राउंड्स कलर्स, इसका बैकग्राउंड्स कलर सेट करना हो तो सेट कर सकते हैं, लेकिन यहाँ से डिलीट भी कर सकते हैं बैकग्राउंड्स कलर। फंक्शनैलिटी बहुत है इसके अंदर। नाइस। divi पहले से अभी ज़्यादा अपडेट हो गया है। मोस्ट पॉपुलर थीम से divi, इसके अंदर पेज बिल्डर्स भी है और थीम भी है, दोनों है divi के अंदर। सो ये हो गया हमारा सोशल मीडिया का। यहाँ पे डिज़ाइंस अलाइनमेंट इसको लेफ्ट कर देते, ये हो गया सेट लेफ्ट। ओके, इसको अभी सेव कर लेते हैं एक बार। सेव करने के बाद मेन पेज इनकॉग्निटो विंडोज़ या तो नॉर्मल विंडो में भी चेक कर लेते हैं। चलो नॉर्मल विंडो में चेक करेंगे। Okay fine, footers look is gooding. So हमारा जो फुटर्स का जो लुक्स है वो एकदम गुड से, और हेडर्स का भी है वो दोनों सेम से। और जो थीम development वाला है होने वाला है वो फ्री ऑफ द कॉस्ट आपको सीख रहे हो, आप लर्निंग कर रहे हो free of the cost. Okay, वो भी divi के अंदर। सो, यहाँ पे हमारा फुटर्स कंप्लीट हो गया है। तो भी मैं एक बार आपको इनकॉग्निटो प्राइवेट विंडो में बता दे रहा हूँ कि यहाँ पे कोई कैच का इश्यूज नहीं होगा। ओके नाइस। अभी जब यहाँ पे जब होम पेज बनेगा, हमारा होम पेज development होगा, तब जाके आप देखना कि ये जो थीम्स है वो हमारी प्रीमियम थीम्स के ही बराबर होगी। ओके सो तो आप इस चैनल पे नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिए एंड लाइक कीजिए। सो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। नेक्स्ट वीडियो हमारा रहेगा होम पेज के ऊपर हम development स्टार्ट करेंगे। Thank you so much.